नमस्कार दोस्तों, मैं राज पांडे, आप देख रहे हैं RCN today. आइए जान लेते हैं अभी के latest update के बारे में। पूरी अपडेट को जानने के पहले वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलें। मैं देखता हूं आप वीडियो को पूरा देखते हैं। वीडियो का ऑडियंस रिटेंशन बहुत अच्छा रहता है। सात मिनट की वीडियो आप कम से कम चार पाँच मिनट देख लेते हैं, बातों को समझते हैं, ध्यान से सुनते हैं, वीडियो को शेयर भी करते हैं। लेकिन आप में एक कमी है, आप वीडियो को लाइक नहीं करते हैं, ना वीडियो को डिसलाइक करते हैं। वीडियो को आप देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक या डिसलाइक ज़रूर करें। आपको बता दें, वीडियो आपको बहुत पसंद आता है तो लाइक कर दें, नहीं पसंद आता है तो डिसलाइक कर दें। लेकिन अगर आपने वीडियो को ओपन किया है तो कुछ ना कुछ करके जाइए। बहुत पसंद आ जाए, अत्यधिक पसंद आ जाए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें, ऑल पर सेलेक्ट कर दें, जिससे आपको इसी प्रकार की जानकारी समय समय पर मिलती रहे। आपको इस चैनल के माध्यम से कई प्रकार की जानकारी दी जाती है। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर जो नोटिफिकेशन देख रहे हैं, यह इलाहाबाद विश्वविद्यालय के द्वारा जारी किया गया है, आज ही जारी किया गया है। यहाँ पर लिखा हुआ है चौबीस नौ दो हज़ार इक्कीस। यहाँ पर लिखा हुआ है आवेदन की तिथि। देखिए, date of uploading of detail advertisement and online registration चौबीस नौ दो हज़ार इक्कीस, डेट ऑफ फी पेमेंट चौबीस नौ दो हज़ार इक्कीस और last date for online registration and final submission of application form तेईस दस दो हज़ार इक्कीस। तो यानी कि आज से आवेदन शुरू है। आवेदन की अंतिम तिथि तेईस दस दो हज़ार इक्कीस यानी कि तेईस अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस निर्धारित की गई है। अब पोस्ट के बारे में जानेंगे। देखिए, फीस के संबंध में जानकारी दी गई है। देखिए, यहाँ पर जनरल, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी का फी एक हज़ार रुपये है। टोटल मिलाकर एक हज़ार पचास रुपये निर्धारित किया गया है। एस सी एस टी के लिए चार सौ रुपये फीस निर्धारित की गई है और पचास रुपये एक्स्ट्रा चार्ज लिया जा रहा है और साढ़े चार सौ रुपये है। और ओमेन पी डब्ल्यू डी के लिए जो है मात्र पचास रुपये फीस निर्धारित की गई है। देखिए, यहाँ पर पूरी जानकारी दी गई है। यहाँ पर देखिए, librarian, technical assistant, assistant librarian, attendant के लिए जो है फीस पाँच सौ रुपये जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस के लिए निर्धारित की गई है और पचास रुपये एक्स्ट्रा, कुल मिलाकर पाँच सौ पचास रुपये। एस सी एस टी के लिए दो सौ रुपये, पचास रुपये एक्स्ट्रा, ढाई सौ रुपये ओमेन पी डब्ल्यू डी के लिए मात्र पचास रुपये। अब यहाँ पर पोस्ट के संबंध में जानकारी दी गई है, देख सकते हैं। ग्रुप सी एनिमल अटेंडेंट लेवल वन की vacancy है। देखिए लेवल वन की vacancy सीपीसी यहाँ पर दिया गया है, वैल्यू दिया गया है और level one, level three, level one, level four, level four, level two, level two, level two, level two, level one, level one, level one. देखिए यहाँ पर पोस्ट का नाम दिया गया है, बहुत सारे पोस्ट हैं। डाटा एंट्री ऑपरेटर के हैं, ड्राइवर के हैं, हिंदी टाइपिस्ट के हैं, जूनियर ऑफिस असिस्टेंट के हैं, लाइब्रेरी असिस्टेंट के हैं, लाइब्रेरी अटेंडेंट के हैं, लाइब्रेरी अटेंडेंट के हैं। तो बहुत सारे पद इसमें शामिल हैं। जनरल के सबसे ज़्यादा पद हैं, यहाँ पर देख सकते हैं। जनरल के पदों के संबंध में जानकारी दी गई है कि पाँच तीन नौ तेईस दो दो एक उनचास तीस सैंतालीस चौंसठ नब्बे नब्बे पद मल्टीटास्किंग स्टाफ यानी कि एमटीएस के सबसे ज़्यादा पद हैं। उसके बाद लाइब्रेरी अटेंडेंट के पद हैं चौंसठ, उसके बाद लाइब्रेरी अटेंडेंट के पद हैं सैंतालीस, उसके बाद लाइब्रेरी असिस्टेंट के पद हैं तीस। तो सबसे ज़्यादा एमटीएस के पद हैं। एमटीएस के पद जो हैं उसको आप देख सकते हैं यहाँ पर सबसे ज़्यादा नब्बे पद हैं। तो पूरी बातों को ध्यान से सुनिए और समझिए। और सभी में पद कम हैं, आठ दस पंद्रह बीस पच्चीस ऐसे सब पद हैं। और यहाँ पर आपको मैं नीचे दिखा देता हूँ क्वालिफिकेशन, और नीचे आइए, यहाँ पर देखिए, देखिए आयु जो है अधिकतम पैंतीस वर्ष मांगी गई है और qualification higher secondary ten plus two equivalent यानी कि समकक्ष विथ साइंस सब्जेक्ट और दो वर्ष का एक्सपीरियंस माना मांगा गया है। देखिए आप इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लीजिए, मैं आपको विस्तृत बताऊंगा तो ज़्यादा समय लगेगा और टाइम को लॉस होगा। तो आप जो इलाहाबाद विश्वविद्यालय की आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। नोटिफिकेशन को डाउनलोड करेंगे, पढ़ेंगे तो आपको पूरी बात समझ में आ जाएगी। कुछ में एक्सपीरियंस मांगा गया है, लेकिन जो आयु मांगी गई है अधिकतम पैंतीस वर्ष और तीस वर्ष। यहाँ पर मैं वैसे आपको दिखा दे रहा हूँ, लेकिन इसके लिए आपको जो है नोटिफिकेशन को डाउनलोड करना पड़ेगा। देखिए यहाँ पर हिंदी में बताया गया आयु सीमा तीस वर्ष से अधिक नहीं। केंद्र सरकार, राज्य सरकार, विश्वविद्यालयों, स्वायत्त संस्थानों के कर्मचारियों के लिए आयु सीमा में पाँच वर्ष की छूट। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति एवं पिछड़े वर्ग के अभ्यर्थियों के भारत सरकार के नियम अनुसार छूट। शैक्षिक अर्हताएँ किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय बोर्ड से बारहवीं कक्षा उत्तीर्ण या समतुल्य यानी कि समकक्ष। कंप्यूटर पर कौशल प्रशिक्षण मानक अंग्रेजी टंकण प्रति मिनट पैंतीस शब्द की गति से, हिंदी टंकण प्रति मिनट तीस शब्द की गति से समय दस मिनट दिया जाएगा आपको कि तीस से।
शब्द और पैंतीस शब्द आप टाइप करिए। प्रत्येक शब्द के लिए औसतन पाँच दबाव कुंजी के आधार पर पैंतीस शब्द प्रति मिनट और तीस शब्द प्रति मिनट की गति से टंकण करने के लिए एक घंटे में कंप्यूटर पर दस हज़ार पाँच सौ दबाव कुंजी और नौ हज़ार दबाव के तत्समान होना चाहिए। और प्रवीक्षा के संबंध में यहाँ पर जानकारी दी गई, प्रवीक्षा मतलब प्रोबेशन पीरियड। तो यहाँ पर देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण बात लिखी हुई, एक वर्ष और एक वर्ष के लिए आगे बढ़ाया जा सकता है। इस बात में कुछ गड़बड़ झाला लग रहा है और जो यहाँ पर लिखा हुआ है कि एक वर्ष और एक वर्ष के लिए आगे बढ़ाया जा सकता है, प्रोबेशन पीरियड। आप जानते होंगे, मुझे बताने की आवश्यकता नहीं होगी, हर एक नौकरी में होता है, लेकिन इसमें एक साल बढ़ाने के लिए क्यों कहा गया है और वेतन के संबंध में यहाँ पर जानकारी नहीं दी गई है। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, एग्जामिनेशन क्राइटेरिया के संबंध में जानकारी दी गई है। बताया गया कि चालीस क्वेश्चन होंगे और अस्सी मार्क होंगे, दो घंटे का आपको समय दिया जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं लैंग्वेज के संबंध में जानकारी दी गई है, पूरा डिटेल में बताया गया है, लेकिन इसमें वेतन के संबंध में जानकारी नहीं दी गई है। यही बात हजम नहीं हो रही है। वेतन कितना मिलेगा, क्या है, कौन सा स्केल है, कौन सा पे ग्रेड है, कुछ भी नहीं बताया गया है। मैं पूरा नोटिफिकेशन पढ़ा हूँ लेकिन मुझे कहीं दिखा नहीं है वेतन के संबंध में कोई जानकारी। तो आप इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लें। नोटिफिकेशन को डाउनलोड करेंगे तभी आपको पूरी जानकारी मिल पाएगी। आप पूरा बैठकर पढ़िए तभी आप आवेदन करिए, नहीं तो आप आवेदन कर देंगे, आपके पास कोई सर्टिफिकेट न रहे, कोई डिग्री न रहे तो आप बाहर हो जाएंगे। इससे पहले आप जो है नोटिफिकेशन का अध्ययन विस्तृत तरीके से करें। अगर मैं आपको पढ़ पढ़ के बताऊंगा, एक एक समझाऊंगा तो बहुत लंबा समय चला जाएगा, कम से कम बीस मिनट का वीडियो बनेगा, इसलिए मैं आपको शॉर्ट में बता दिया हूँ। एक खबर उत्तर प्रदेश lekhpal bharti 2021 को लेकर है। उत्तर प्रदेश lekhpal bharti 2021 का विज्ञापन कब तक आएगा, इस चैनल के माध्यम से आपको कई बार जानकारी दी गई है। आपको बताया गया है कि lekhpal bharti का नोटिफिकेशन किस महीने किस सप्ताह आएगा, लेकिन आज कुछ ऑथेंटिक जानकारी मिली है जिसके कारण मैं आपको अवगत कराना चाहता हूं, आपको बताना चाहता हूं कि किस तारीख से किस तारीख के बीच में नोटिफिकेशन जारी करने की तैयारी है। जैसा कि अक्टूबर के तीसरे सप्ताह में बहुत पहले ही मेरे द्वारा आपको बताया गया, लगभग दो महीने पहले, लेकिन आज मैं आपको बताऊंगा किस तारीख के किस तारीख के बीच में वास्तव में आपका नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा। सबसे पहले हम जानेंगे शैक्षिक अर्हता के बारे में। शैक्षिक अर्हता के संबंध में इस चैनल के माध्यम से बहुत पहले ही आपको जानकारी दी गई थी। आपको बताया गया था कि शैक्षिक अर्हता क्या मांगी जाएगी और पिछली बार भर्ती जब आई थी उसमें शैक्षिक अर्हता क्या थी और इसमें क्या बदलाव होने वाला है। मैं आपसे बताना चाहता हूँ, जब सपा शासन काल में बारह हज़ार से अधिक पदों पर नई भर्ती का विज्ञापन जारी हुआ था तो उस समय टेन प्लस टू मांगा गया था, उसमें इंटरव्यू था, इसमें इंटरव्यू नहीं है।
उसमें ट्रिपल सी नहीं मांगा गया था, इसमें ट्रिपल सी मांगा जाएगा क्योंकि शासन की मंजूरी मिल चुकी है। जहाँ तक है और प्रबल संभावना है कि ट्रिपल सी मांगा जाएगा। अगर आप टेन प्लस टू पास हैं, चाहे साइंस हो या आर्ट हो, और आपके पास ट्रिपल सी है तो आप आवेदन कर पाएंगे। आयु के संबंध में जो जानकारी दी गई है, आयु 18 से 40 वर्ष मांगी जाएगी। अगर आप आरक्षित वर्ग के अंतर्गत आते हैं तो तीन से पाँच वर्ष की आपको छूट मिल सकती है। फीस जो है एक सौ पचासी रुपये मांगा जा सकता है। इस भर्ती में वही अप्लाई कर पाएंगे जो पीईटी क्वालिफाई होंगे। जो पीईटी क्वालिफाई नहीं होंगे उन्हें lekhpal bharti में आवेदन करने का मौका नहीं दिया जाएगा। पीईटी का कटाफ कितना जाएगा, इसके संबंध में एक वीडियो मेरे द्वारा बनाया गया है, उसमें बताया गया कि पीईटी का कटाफ कितना जाएगा। देखिए, अधिकतम नंबर पाने वाले चौरानवे हैं, यानी कि चौरानवे नंबर तक लोग पाए हैं सौ में, जो जानकारी मिली है। इनके नंबर भी कट सकते हैं क्योंकि नॉर्मलाइजेशन होगा तो नॉर्मलाइजेशन में नंबर कट सकते हैं। अधिकतम चार से पाँच नंबर कटने की संभावना है, एक से लेकर चार से पाँच नंबर कटेंगे क्योंकि इनका रेशियो बहुत अच्छा है तो इनका नंबर अधिकतम नवासी से लेकर बानवे के बीच में हो सकता है और परसेंटाइल यहीं से बनाया जा सकता है, यानी कि सौ परसेंटाइल बानवे से लेकर चौरानवे नंबर हो सकता है। अब नोटिफिकेशन कब आएगा, इसके संबंध में जो जानकारी मुझे मिली है कि नोटिफिकेशन बीस से लेकर पच्चीस अक्टूबर के बीच में जारी किया जाएगा। बीस अक्टूबर से लेकर पच्चीस अक्टूबर तक नोटिफिकेशन को जारी कर दिया जाएगा, जो मुझे जानकारी मिली है। तो आप लोगों को जमकर तैयारी करनी है। अगर आपके पीईटी में नंबर अच्छे हैं, अगर आप सोच रहे हैं कि आप क्वालिफाई हैं, तो आप तैयारी करिए। बीस अक्टूबर से लेकर पच्चीस अक्टूबर के बीच में आपका नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा। एक या दो दिन इधर उधर हो सकता है, दो दिन पहले भी आ सकता है, दो दिन विलंब हो सकता है, लेकिन प्रबल संभावना है जो जानकारी मिली कि बीस से लेकर पच्चीस अक्टूबर के बीच में नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा। पीईटी का रिजल्ट कब आएगा, इसके संबंध एक वीडियो मेरे द्वारा अपलोड किया गया, उस वीडियो को आप देख सकते हैं। इसी प्रकार की जानकारी के लिए आप हमसे जुड़ सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और पर सेलेक्ट कर वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलें। जय हिंद, जय भारत दोस्तों, नमस्कार।